हैं, क्योंकि जैसा कि हम कुछ भी करेंगे, कोई भी मेजरमेंट करेंगे, उससे पहले हमें एनर्जी मिनिमाइजेशन करना होगा। तो हम वापस मॉडल टूल, मॉडल किट के जो ऑप्शंस हैं उनमें गए और मिनिमाइज का ऑप्शन हमने लिया। ये देखिए यहाँ पर मिनिमाइज का ऑप्शन है, ये हमने लिया। मैं जैसे ही इस पे क्लिक करूंगा मॉलिक्यूल वाइब्रेट होकर के अपने bond angle और सबको एडजस्ट करेगा, जैसे हमने ये भी देखा है। ये देखिए मॉलिक्यूल ने अपने आप को एडजस्ट कर लिया, सारे angles, bond angles, bond length सब सेट कर लिया। अब मॉलिक्यूल रेडी है, आप इस पे कोई भी मेजरमेंट प्रोसीड कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले आ, इसे मैं आपको आ, ये आप इस मॉलिक्यूल को कैसे भी रोटेट कर सकते हैं। आप यहाँ इसके लिए कैसे कहाँ जाएंगे, व्यू में जाएंगे। ये देखिए व्यू में मैं जैसे ही गया, व्यू में ढेर सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, टॉप, बॉटम, राइट, लेफ्ट। जैसा आप क्लिक करेंगे मॉलिक्यूल अपना व्यू आपके सामने प्रेजेंट करेगा और उसी एंगल से आपके सामने घूम जाएगा और आपको अपनी स्ट्रक्चर डिस्प्ले करेगा। ये देखिए मैं व्यू में गया और मैंने इसको कहा राइट से अपनी स्ट्रक्चर दिखाओ बोल करके, और जैसे ही मैंने राइट क्लिक किया, ये देखिए ये राइट से घूम करके अपनी स्ट्रक्चर आपको शो कर रहा है। थोड़ा सा मैं इसको जूम इन जूम आउट कर लेता हूं ताकि ये आपको सही से दिख पाए। ये देखिए अब वापस मैं व्यू में जाता हूं और मैंने इसको लेफ्ट क्लिक जैसे ही मैं करूंगा ये लेफ्ट में घूम करके अपनी स्ट्रक्चर आपको दिखाएगा। तो इस तरह से आप ढेर सारे एनिमेशंस क्रिएट कर सकते हैं, मॉलिक्यूल को रोटेट करते हुए दिखा सकते हैं बच्चों को, और जो एक्चुअल पोजीशंस है एटम्स की वो आप लोग शो कर सकते हैं। तो ये हुआ। अब ये मॉलिक्यूल, इस मॉलिक्यूल का एनर्जी मिनिमाइजेशन हमने कर लिया है, और एनर्जी मिनिमाइजेशन करने के बाद में अब हम इसमें कुछ मेजरमेंट्स करने वाले हैं साथियों। इसमें कुछ हम लोग मेजरमेंट्स करने वाले हैं। ये हम इसको कुछ जूम आउट जूम इन कर लेते हैं, ये देखिए। और अब हम इसमें कुछ मेजरमेंट्स करेंगे। हम्म, अब मेजरमेंट्स हम लोग bond angle और बॉन्ड लेंथ ये सभी मेजरमेंट करने वाले हैं और इस मॉलिक्यूल की स्टडी करने वाले हैं। इसके लिए, इसके लिए आपको एक चीज का ध्यान रखना होगा साथियों। अभी हमने मॉडल किट ओपन की हुई है, मॉडल किट से आपको एग्जिट होना होगा। मॉडल किट से आपको, आप एग्जिट कैसे होंगे, मॉडल किट के ऑप्शंस में जाइए, लेफ्ट साइड में जहां ऑप्शन खुले हुए हैं वहां सबसे लास्ट वाले ऑप्शन में जाने पर आपको मिलेगा एग्जिट मॉडल किट का option, exit model kit mode. तो इससे हम एग्जिट हो जाएंगे और Jmol का जो दूसरा मोड है वो ओपन हो जाएगा। यहां पर हमने एग्जिट कर लिया मॉडल किट से और अब Jmol का दूसरा जो मोड है वो ओपन हो गया। और अब जहां भी आप Jmol पैनल में जहां भी आप राइट क्लिक करेंगे वहां पर एक पॉपअप मेनू आ जाएगा। ये देखिए मैंने राइट क्लिक किया और एक पॉपअप मेनू आ गया। वापस आपके सामने करते हैं, ये देखिए मैंने यहाँ राइट क्लिक किया, एक पॉपअप मेनू आ जाएगा। कहीं भी आप क्लिक कीजिए एक पॉपअप मेनू आ जाएगा। उस पॉपअप मेनू में बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं और आप मॉलिक्यूल की स्टडी चाहे जैसे कर सकते हैं। उसके जो डिफरेंट मेजरमेंट्स हैं वो सारे आप शो कर सकते हैं। तो इसके लिए हम्म अब राइट क्लिक किया मैंने, ये देखिए क्या-क्या ऑप्शन आते हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले फाइल है, फाइल में आप सेव कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। और Jmol मॉडल किट के यहाँ ऑप्शन लिया, उसमें इसने बता दिया कि एटम इसमें 17 है, बॉन्ड इसमें 9 है। चलिए वो कोई बात नहीं, कोई भी एटम हम लोग इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। व्यू में जाकर के व्यू का ऑप्शन है वो हम लोग देख चुके हैं। स्टाइल में हम जैसे ही गए तो यहाँ पर लेबलिंग कर सकते हैं। देखिए लेबल हम कर देते हैं, लेबल हम करते हैं, आप ध्यान से देखिए मैं एटम्स को लेबल करने जा रहा हूँ। मैं गया, वापस बताता हूँ, स्टाइल में, स्टाइल के बाद गया लेबल में, लेबल में जाने के बाद इसने बोला क्या लेबल करना है, बोल के एलिमेंट का सिंबल दिखाना है या उसका नंबर दिखाना है, क्या दिखाना है। तो हम इसे कहते हैं एलिमेंट के सिंबल से लेबलिंग कर दो, और इसने लेबलिंग कर दी है साथियों, आपको नजर नहीं आ रही है। जैसे ही मैं इसको जूम आउट करूंगा वैसे ही आपको नजर आने लग जाएगी। ये देखिए अब आपको एलिमेंट्स के सिंबल, क्लोरीन के ऊपर क्लोरीन लिखा हुआ रहा है, हाइड्रोजन के ऊपर हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये सारे जो सिंबल से इसकी लेबलिंग हो चुकी है। और देखते हैं क्या-क्या ऑप्शंस हमें मिलते हैं यहाँ पर। आ, लेबलिंग हो गई, स्टाइल में हम चले गए, कलर, कलर आप चेंज कर सकते हैं, क्लोरीन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन जितने भी एटम्स हैं सबको अलग-अलग कलर दे सकते हैं। सरफेस देखिए, सरफेस में आप वंडरवाल सरफेस और जो मोलिकुलर सरफेस है वो आप बहुत ही आराम से दिखाते हैं। मैंने भी क्लिक किया, सरफेस में जाकर के वंडरवाल सरफेस ऑप्शन में जैसे ही लेता हूं, यहाँ पर मॉलिक्यूल की जो वंडरवाल सरफेस है वो आपको दिखाई देगी। ये देखिए, ये मॉलिक्यूल की जो वंडरवाल सरफेस है वो है आपके सामने। अब साथियों और ऑप्शंस लेते हैं। सरफेस को हमें, हमें पहले बंद करना होगा, हम वापस सरफेस में गए, सबसे लास्ट में आ रहा है ऑफ का जो बटन है वो हमने इसको कर दिया ऑफ। अब हम वापस चलते हैं और क्या-क्या ऑप्शंस हैं, तो जूम हो गया, स्पिन, आप इसको स्पिन करा सकते हैं जो हमने अभी करा के देखा था। और मेजरमेंट्स में अब साथियों काफी इंपॉर्टेंट पोर्शन में हम लोग एंटर हो रहे हैं। मेजरमेंट्स का ऑप्शन लिया है मैंने Jmol पैनल में, मेजरमेंट्स, और मेजरमेंट में आप देखेंगे ढेर सारे ऑप्शंस आपके सामने हैं, ढेर सारे ऑप्शंस आपके सामने हैं। कौन-कौन से ऑप्शन है? सबसे पहला ऑप्शन है इसमें क्लिक फॉर डिस्टेंस मेजरमेंट, यहां पर बॉन्ड लेंथ मेजर होगी। क्लिक फॉर एंगल मेजरमेंट, यहां पर bond angle मेजरमेंट होगा। आगे आप देख रहे हैं डाइहेड्रल एंगल का मेजरमेंट है, और यूनिट आप चेंज कर सकते हैं, नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम, पिकोमीटर, और आप coupling constant, NMR spectra coupling constant भी आप दिखा सकते हैं दो डिफरेंट हाइड्रोजन के बीच में जो एक दूसरे के साथ कपलिंग शो कर रहे हैं। तो यहां पर सबसे पहले हम लोग ऑप्शन लेते हैं डिस्टेंस मेजरमेंट का, क्लिक फॉर डिस्टेंस मेजरमेंट। जैसे ही मैं यहां पर क्लिक करूंगा हम लोग बॉन्ड लेंथ मेजर करने वाले मोड में एंटर हो जाएंगे और उसके बाद हम लोग बॉन्ड लेंथ मेजर कर पाएंगे। ये मैंने किया यहां पर क्लिक, और क्लिक करते ही अब स्ट्रक्चर आपके सामने है और मैं जहां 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 क्लिक करूंगा उसकी बॉन्ड लेंथ है वो मेजर होती जाएगी। अभी मेरा कर्सर क्लोरीन के ऊपर है, क्लोरीन और उस कार्बन की बॉन्ड लेंथ मैं आपको मेजर करके बताता हूं। क्लोरीन पे मैंने किया डबल क्लिक और डबल क्लिक करके मैं गया कार्बन के ऊपर। कार्बन के ऊपर जैसे ही मैंने डबल क्लिक किया, इसकी बॉन्ड लेंथ, इसकी बॉन्ड लेंथ साथियों आपके सामने है और वो है 1.78 नैनोमीटर। तो इस तरह से ये हमने क्या किया, बॉन्ड लेंथ मेजर। चलिए bond angle भी मेजर करते हैं। वापस हम गए कहाँ, मेजरमेंट में, और हमने लिया क्लिक फॉर एंगल मेजरमेंट का ऑप्शन। ये हमने इसको क्लिक किया। अब हम लोग bond angle मेजर कर पाएंगे। तो bond angle मेजर करते हैं यहाँ इस, अ, हाइड्रोजन का, इस कार्बन का और इस क्लोरीन का। ये देखिए इसने 107.8 डिग्री जो bond angle है हाइड्रोजन, कार्बन और इस क्लोरीन, इन तीनों एटम के बीच का जो bond angle है वो आपको यहाँ पर शो कर दिया है। इसी तरह से आप डाईहेड्रल एंगल भी ले सकते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है आप कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू यहाँ पर दिखा सकते हैं और उसे एज it is आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। मेजरमेंट में हम वापस गए, सबसे नीचे का जो ऑप्शन है वो है distance units NMR J coupling. आपको इस ऑप्शन को लेना है। जैसे ही मैंने इस ऑप्शन पे क्लिक किया, अब मैं जहां जहां क्लिक करूंगा उन हाइड्रोजन्स की जो, आ, कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू है वो डिस्प्ले हो जाएगी। जाहिर सी बात है यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन जहां अभी मेरा कर्सर है, देखिए H4 पे हूं मैं, H4 पे मैंने क्लिक किया और मैं गया सीधा इस हाइड्रोजन पे। ये देखिए सीधा इस हाइड्रोजन पे गया H6 पर जहां मेरा अभी कर्सर है, और मैंने किया डबल क्लिक और डबल क्लिक करते ही ये इसकी वैल्यू आपके सामने है। ये देखिए आप इसे देख पाएंगे, मेरे ख्याल से 3.6 हर्ट्ज है जो पिंक कलर की है, और जो पिंक कलर की वैल्यू आ रही है अभी 3.6 हर्ट्ज, वो इसकी कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू है। पिंक कलर होने की वजह से हो सकता है आपको विजिबिलिटी थोड़ी सी कम हो, लेकिन ये इसने बता दिया है कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू। तो इस तरह से आप ढेर सारे मेजरमेंट शो कर सकते हैं और भी कई तरह के जो मेजरमेंट हैं वो ले सकते हैं। चलिए हम लोग वापस जाते हैं मेजरमेंट में और हम कर देते हैं डिलीट मेजरमेंट। ये देखिए सारे मेजरमेंट्स इसने कर दिए डिलीट।